आहाँ् 2 उस जमाने थक कुछ कलाकार सितारे बन चुके थे, वह जहा जाते जश्न मनाए जाता उनका आना एक त्योहार जैसा था सीधे सीधे शब्दों में लोग उनके पीछे चूती आ गए एक दिन थेटर में किसी ने पान धुक के बोला इसको तो साला आवार्ड मिलना चाहिए थेटर में कोई भी महत्वपूर्ण इंसान नहीं था लेकिन थेटर में दिवारे होती हैं और दिवारों के कान होते हैं यह वो जगह है जहां से इस सब की शुरुबात हुई थी यहां आयोजित हुआ था दुनिया का सबसे पहला फिल्म फेयर उस दिन के बाद से हर किसी को चाहिए थी वो काली औरत कई बच्चों का सबना था वो काली औरत जब पिता श्री माता जी के साथ खेल रहे होते थे तब बच्चे हाइने के सामने खड़े होकर फिल्म फेयर की स्पीच तैयार करते थे तो कैसे हैं आप लोग आज मैं बात करने जा रहा हूँ रिक फ्लेयर डिप फ्लेयर फिल्म फेयर के बारे में रहे चूती है गलक फोटो है हाँ ठीक है ना तो कौन सा कुछ फरक है अब हम सबने अपनी सुहावनी जिंदगी में रितिक रोशन को इस पे नाचते हुए जरूर देखा होगा अगर नहीं देखा तो या तो तुम बहुत जादा कूल हो या फिर कूल की कूलनेस में इतना कूल हो चुके हो कि तुमें संसार में कोई चीज लूभाती ही नहीं घहरिस वीडियो में हम पता लगाएंगे कि ये अवार्ट्स क्यूं है क्या है किस लिए है और इससे हमें कितना फरक पड़ता है तो आओ यार अजे देखवन की गर्दन सीधी करते हैं और शुरू करते हैं बिना किसी बक्चूदी के अक्टर्स और अवार्ट्स का बहुत ही घहरा रिष्टा है अक्टर्स भी वैसे ही जीव हैं जैसे तुम लोग हो भड़काओगे तो भड़क जाएंगे खड़काओगे तो खड़क जाएंगे और चलाओगे तो चल जाएंगे तो उन्हें भी वैसा ही लगता है जैसे तुम्हें लगता है सोचो तुम्हें कोई अवार्ड मिल रहा है पहले तो मिनट लगेगा फिर अगले पांच मिनट सिरफ उनको बताऊंगा जिनको परवा है उसकी सफाई भी त्योहारों पर ही होती है अब किसी भी प्राणी को अवार्ड क्यों चाहिए होते हैं ताकि उसे लगता रहे कि उसने अपनी जंड जिन्दगी में कुछ उखाड लिया लेकिन अवार्ड की उकाद होती भी उससे है जो उन्हें ले रहा है अगर मैं तुम्हें बेस्ट यूटूब वाचर अफ दियर का वाड दूँ तो तुम बोलोगे केरिट तुझे कोरोना होगे लेकिन अगर मैं बोलूँ पिछले साल ये अवार्ड अमीता बच्चन को मिला था तो इज़त समान समानी अब जादातर सारे पुराने सितारों को ये काली औरत मिल चुकी है उचको तो लगातार बार बार बहुत बार इसलिए नए वाले सितारे कह रहे हैं हमें भी चाहिए और यही चेन घुमाते घुमाते फिल्म फियर को 65 साल हो चुके मैं अगर Film Fair को 2 second के लिए पीछे वाली कुरसी पे बिठाओं तो तुम देखोगे आज की डेट में हर चीज के लिए अवार्ड है अगर तुम्हें कुछ करना आता है तो तुम्हारे पास अवार्ड है इसी वज़ा से अवार्ड की हालत दुनिया जैसी हो गई है देने वाले जादा हैं लेने वाले कम अब कुछ ऐसे भी एक्टर्स हैं जिने इन अवार्ड की बक्चोदी में कोई माननेता नहीं है देखे मैं सिरफ उन अवार्ड शोज पे जाता हूँ वेर आफिल लाइक दा किट फ्रॉम तारे जमी पर आफ लोग बक्रेखा करो अप लोग बेर अवार्ड ले लें आप लोग बेड़ लोग वार्ड लोग को बड़िए आज तुमको आवार्ड लेते हैं सल्मान को कोई सुझाव नहीं दे सकता हूँ सिर्फ उसकी तारीफ कर सकते हैं सुबान अल्ला, सुबान अल्ला अब आओ देखते हैं इस साल Film Fair में क्या कारणामा हुआ सबसे पहले तो मैंने एक ऐसी चीज़ देखी जिसे देखके मेरे दिल की नस्ब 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 चड़ गई अननिया पांडे लेडिज ए जज़ंवेन पूद्ट नदियर टू मैं इस वैसले से बहुत खुश हूं मैं इतना खुश हूं कि बहंचोद मेरा भूला नहीं समा रहा है मैं इतना खुश हूं कि कोई मुझे पांच रुपे देगा ना मैं उसे बोल दूँगा मैं इतना खुश हूं कि मुझे कोई जानमूच के कोरोना भी दे देना मैं उसे भी माफ कर दूँगा क्योंकि जो स्ट्रगल करता है उसे उसका फल तो मिलता ही है इसी बात पर आओ स्ट्रगल स्ट्रगल खेलते हैं अब कुछ विकास निया लोगो का मानना है और चोटा भी पोगो चलाता है यह असली जिंदगी कोई पिचर नहीं तुम ब्योंकेस के छोटे नहीं हैं जो औरी से कणि जोड रहे हो लेकर एसा भी नहीं है कि आव लेकर SIM करता है फिर सेक्रेटरी साइन करता है प्र Omantra S sentiments लेक्षन के पीछे क्या राजनीति चलती है ना तुम जानो ना हम देखो मुझे माफ कर तो मुझे नहीं पता अभी तक मुझे किसी एक्टर का लंड चूसने को नहीं मिला लेकिन हमारे बॉलिवूड के मीडिया हाउसिज उन्होंने तो गटक रखा है तो उन्हें जरू पताओं का क्या होता है आओ देखते हैं वो क्या कर रहे हैं पच्चे के मुझे में बार दो DSLR और recording on रखना अंतरिक्ष दिखेगा न तुम्हें बहेंट चोद अब फिल्म फियर को इतने साल हो चुके हैं लेकिन लोग सिरफ अभी क्यों भटे ऐसा पहली बार तो नहीं हो रहा है कि सारे वोर्ड्स एक ही फिल्म को दे दिये फिर लोग अभी क्यों भटे देखो पहले हमें अपने घर से दो गलियां छोड़के वंडर लेंड लगता था अब किसको काली औरत मिलेगी इसका फैसला होता है एक जापानी गुडिया से उसके पेट में चाकू छोड़ो यार तुम लोग सही में माल लोगे इसका फैसला करने के लिए पंचायत बिठाई जाती है जिसमें वो वाले लोग बैठते हैं वो कौन सवाला है सर जो अलदा बेस्ट में था सपोर्टिंग के सपोर्टिंग रोल में उसका डायलोग है ना मैं समान ले के आऊ मैं समान ले के आऊ मैं समान ले के आऊ अरे तो लाना कोट है सर हम भी ट्राइब एठे हैं आप पास कर दो आप खतम कर दोगे कुछ नहीं सर नेक्स नेनानमी है सोन चडिया कौन सी चडिया? उस चडिया कि मैं मार के खा गया किती बार का इमिर से पहले मताय करो मैं बुरा लगता हूँ अरे आईये भाई मोहन जी नेक्स नेनानमी है गली बोई पर सामान दे जाए मेरी बेटी रुकया ने चार हफते से कुछ नहीं किया है मुझे धंकी दे रही है अपने दोस्तों को कहकर अपने आपको किड्नैप करवालेगी और फिर मुझसे पैसे मांगेगी सर प्लॉट तो औरिजनल लग रहा है और लोग बावड़े हो गए देखो अगर तुम कहीं पर अन्याय देखते हो तो जरूरी नहीं है कि हर बार अपनी गांड मटकाते हो वहाँ पर पहुच जाओ अवाड नहीं मिला तो नहीं मिला ठीक है कोई मुझसे रोटी थोड़ना चीनके ले गया उनकी मर्सेडीस और्टो में थोड़ी ना बदल गई कम से कम सही चीज के लिए तो भसड मचाओ सब पीछे पढ़ गया काली औरत के लेकिन क्या उस काली औरत से किसी ने पूछा उसे क्या चाहिए वो किसके साथ जाना चाहती है क्या उसे कभी गोरा होना था जितने लोगों की जिन्दगी अटक गई अस बात पर कि उन्हें काली औरत नहीं मिली उन्हें तो हम और चड़ाएंगे इस काम को करने आ रहा ही है रोडीस की हेवी वेट चैंपियन सुन मेरी वात तो यार बस आज के लिए सिरफ इतना ही अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो एम करते हैं दो मिलियन लाइक्स के लिए देखो मेरी भावनाओं को समझो मेरे पापा ने कभी करन जोहर के साथ कॉफी नहीं पी मैं बहुत जोड से स्टग लारू और अगर तुम लोग नहीं हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन उस पे खास हो या फिर छीको मुझे नहीं पता बस क्लिक हो जाना चाहिए अब मैं भी जा रहा मुझे अपोकलिप्स की तयारी करनी है बाई मोहत मेरी दाड़ी का कुछ करते पहले बाल होटो पे आ रहे थे मूँ में आ रहे हैं हां तू लेता क्यो सांस जब पुरा तेने जाए बगवास हां मुझेले बाचास एक खतन तो दूसरी तयार हां मैं ना रहता पास इसे दुनिया में ना कोई खास हां एक साल की है बात मेरा पतला बनेगा शांदार